नमस्कार स्वाद आप सभी का बजारू की चाल के अंदर मैं हूँ आपके साथ अखिलेश राटी और बजारू की चाल मैं आप सबके लिए बार फिर से लेकर आ गया हूँ कमिटी बजार का अप डेट जानेंगे कि शाम के कारवाई से इसंतर में क्रिषी फसल का कमिटी बजार कैसा कारवा करता हूं ने जरार के अंदर कितनी मन्दी तेजी बन्दी में नजरा रही है limb और हमारे वाइदी की बात करें तो बासर सो चार पर है देखने की कैसर की कीमतों में तेजी ही देखने को मिल रही है हाला कि जो अक्टूबर वाइदा है उसके अंदर कुछ खलकी सी करेक्शन देखी गई थी 600 की उपर था पहले वाइदा वजार फिर 6000 पर जाता हो नजर आया है लेकिन फंडमेंटल्स ओवरल जानकारों द्वारा एक्सपर्स द्वारा अभी मजबूत ही बताए जा रहे हैं कि जो कैसर की के जो फंडमेंटल्स है ग्राउन रिपोर्ट हैं वो मजबूत हैं क्योंकि इस लगाता निरंतर बनी हुई है जिसकी वजासे कैसर सीड़ की कीमतों के सपोर्ट मिलता हो नजर आ रहा है तो ओवरल कैसर सीड़ कीमतों में जो रुझान है वो तेज़ी का ही है बात करें यहां से अगर बिनौला खल की तो बिनौला खल का डिसम्बर बादा देख रहे हैं पचीस सो एक पर है हलकी सी तेजी के साथ देख रहे हैं कि इस वक्त बिनौला खल का वायदा बजार एक हलकी सी तेजी के साथ मामूली सी बड़त के साथ पच्ची सो के घरों में कारवा करता है नजर आ रहा है दरसल पहले हमने देखा था कि बिनौला खल एक सीमित दारे में देखने को मिलाता हाला कि अभी भी सीमित दारे में ही है लेकिन जिस साबसे कॉटन की कीमतों में एक के बाद एक हाई लगते हुए नजर आ है कॉटन की कीमतों में तेजी बनती ही नजर आई तो उसका कही न कहीं जो इंपेक्ट है बिनौला खल की कीमतों पर देखने को मिल सकता है बात करें यहां से अगर मसाला कॉंपलेक्स की तो देखने की धनिये का अक्टूबर वायदा 7,852 पर पौने की तेजी की तेजी के साथ और जीरे का अक्टूबर वायदा 14,600 पर है हल्की सी बड़त के साथ बात करें हल्दी की तो हल्दी का अक्टूबर वायता 7400 पर है लवक पॉने 2 फीज़दी की तेज़ी के साथ आज देख रहे हैं कि काफी समय के बाद हल्दी की कीमतों में एक उच्छाल बनता हुए नजर आया है माकेशा A.M.C.V. ने आपको सुबा ही अपने प्रोग्राम बजारों की सितारे में बता दिया था कि आज हल्दी की कीमतों में तेजी देखने के मिलेगी आज वो जो प्रेडिक्शन थी तेशाबित होती भी नजर आ रही है और हम देखने की हल्दी की कीमतों में तेजी बंती वी नजर आ रही है आपको बता दें कि हल्दी की जो फसल है इस साल जादा देखने को मिली है और जो अगली क्रॉप होगी जो अगली फसल आएगी हल्दी की वो भी जादा रहने का अनुमान अभी लगाया जा रहा है क्योंकि इस बार मौनसून की जो बारिश है अच्छी कासी देखने को मिली है जिसकी वज़ासे जो पैदवार है हल्दी की वो बढ़ती भी नजर आ सकती है बात करें जीरे की तो जीरे की जो जीरे का जो स्टॉक है मंडियों के अंदर और वेपारियों के पास ट्रेडर्स के पास इस समय वो ठीक ठाकी देखने को मिल रहा है जिसकी वज़ा से जीरे की कीमतों पर हमने एक impact आता वा देखा था ये दबाव आता वा देखा था लेकिन जीरे की जो मांग है जो निर्यात मांग है विदेशों से निकल के आ रही है हाला कि जो मसाला निर्यात है उसके अंदर गिरावट है लेकिन जो जीरे की निर्यात मांग है उस वो निकल के सामने एक बाव फिर सा आ सकती है जीरे की निर्यात मांग है तेजी देखने को मिल सकती है इसकी वज़ासे जीरे की जो कीमते हैं अभी कुछ तेज होती भी नजर आ सकती है निर्यात मांग निकल सकती है अभी जानकारों दोवारा एक्सपर्स दोवारा ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है बात करें यहां से अगर धनिय की तो देखने हैं कि धनिय 7898 पर है दरसल दनिय का जो वायदा बजार है वो भी अभी हाल फिलाल में एक सीमी दारे में देखने को मिल पाएगा लेकिन जैसे जैसे अभी दिवाल लियाएगी तो दनिय की कीमतों में भी एक तेजी देखने को मिल सकती है जिसकी वज़ा से धनी की जो कीमते हैं वो 8000 तक या 8000 की उपर भी जाती भी नजर आ सकती है तो ओवरल उरुज़ान मसालों में अभी हाल फिलान में तेजी कहीं बना रहेगा मसालों की कीमतों को अभी एक तोहारी सीजन का एक तोहारी डिमाइंड का सपोर्ट मिलता रहेगा बात करें यहां से अगर अब गौर कॉंपलेक्स की तो देख रहे हैं कि गौर गम का अक्टूबर वायदा 10,851 पर कारुबार कर रहा है तीन फीजदी का अपल सर्कूट लग चुका है और गौर सीजन का अक्टूबर वायदा देख रहे हैं 6,000 पिचानदे पर कारुबार कर रहा है दो फीजदी की तेजी के साथ देख रहे हैं कि आज भी गौर गम और गौर सीजन का जो वायदा बजार है और आज देख रहे हैं कि 10,800 का भी लेवल ब्रेक हो गया अगर इन लेवल्स पर सस्टेनिबिलिटी बनती है और डेली बेसिस पर क्लोजिंग होती है तो गौर की जो कीमते हैं वो दीरे-दीरे 11,000 के आखरों की और जाती भी नज़र आएंगी और अगर 11,200, 11,300 के उपर क्लोजिंग हो जाती है तो मोतिलाल आस्वाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजर के मताबिक गौर की जो गौर गम की जो कीमते हैं 12,000 का भी लेवल दिखनाती भी नज़र आपाएंगी तो गौर गम में ओवरोल उजान तेजी का ही है क्योंकि इस बार गौर की जब बौई का समय चल रहा था उस समय मौनसून की गतीवीदियां जादा देखने को मिलती भारी वारिश का दौर जादा देखने को मिला था जिसकी वज़ा से गौर की जो बौई है बिलकुल नाह के बरावर हो पाई है मुख्य उतपादक राज्यों में गौर की बौई इस समय इस बार नहीं हो पाई है और इस बार जो जानकार आंकडा बता रहे हैं जो आंकलन किया जा रहा है गौर की बौई गौर की उतपादन का लगबग 20 से 25 लाग बोरी का किया जा रहा है दूसरा गवार की industrial demand भी ठीक ठाक निकल के सामने आ रही है और गवार का जो पुराना stock था अब वो धीर धीर है वो खपता हो नजर आ रहा है जिसकी वज़ा से गवार की कीमतों में तेजी बनती भी निजार आ रही है बात करें यहां से गवार सीड की तो गवार सीड में भी जो जानकार है वो तेजी का ही रुजान बता रहे हैं गवार सीड में भी बासर सो तेजी का ही देखने को मिल सकते हैं तो ओवरल रुजान गवार की कीमतों में अभी तेजी का ही देखने को मिलता रहेगा बात करें यहां से अगर खादे तेल की तो खादे तेलों में हम दे देने के लिए वेपारियों को कहा कि सरकारी पोर्टल पर सारे के सारे वेपारी, एक्सपोर्टर्स, मिलर्स, सारे की सारे अपने उनके पास जितना भी स्टॉक है, सरसो का, स्वयवीन का, उसकी जानकारी देंगे, अपने तेल तीलन के स्टॉक की जानकारी देंगे, इसकी कि जैसे पहले सरकार ने चने के उपर दलन के उपर स्टॉक लिमिट लगाई थी कि जो वेपारी है दलन का स्टॉक इससे जादा नहीं रख सकते ठीक उसी तरह सरकार ने अब खादे तेलों की उपर भी स्टॉक लिमिट लगा दिये और अब कल के कारवाई सत्र में सरकार का ए कीमतों में कुछ नर्मी देखने को मिल सकती है और इसी का ही नतीज़ है हम देख रहे हैं कि खादे तेलों को वायदा बजार आज NCDX पर एक लाल निशान के साथ कारवार करता हूं नजर आ रहा है देख रहे हैं कि यहां पे सरसो का नममबर वायदा 8072 पर है 1 फीज़दी की गिरावर्ट के साथ डिफान्ड सोय तेलो का अक्टूपर वायदा 1632 पर आदे फीज़दी की करेक्चन के साथ और सोईबीन का अक्टूबर वायदा 5321 पर है एक फिस्दी की करेक्शन के साथ देखने की खादे तेलों का वायदा वजार आज एक लाल निशान पर कारबार करतावा नजर आ रहा है दरसल सरकार एक्शन तो ले रही है एक के बाद एक सरकार चाती भी है कि भोकताओ को तेवारी सीजर में खादे तेलों की बढ़ती कीमतों से रहात मिल सके लेकिन जो कीमते हैं वो कहीं न कहीं थोड़ी बहुत ही कम होती है पहले जो पहले कीमते थी अगर साल बर पहले की बात करें तो साल बर पहले सरसो तेल का जो एक लीटर का दाम था वो 90 रुपे, 100 रुपे लीटर था मैकसिमम 120 रुपे अगर कोई अच्छी कंपनी का लेते हैं आज देख रहे हैं कि 200 का आखड़ा पार कर चुका है 200 रुपे प्रती लीटर का आखड़ा पार कर चुका है सरसो तेल और अगर रिफाइंड की बात करें तो रिफाइंड भी लगग इसी डायरे में देखने को मिलते हैं हाला कि इतने महेंगे नहीं हैं लेकिन उससे कम हैं कीमते हैं सरसो तेल के से कम हैं बाकी खाड़ तेलों की लेकिन उनके तेलों में भी तेलों की जो कीमते थी उनकी वो भी बरती भी नजर आई हैं क्योंकि सरसो की कीमते बढ़ी है दरसल सबसे पहले सरसो की बात करेंगे खाद तेलों के अंदर तो सरसो की बुवाई इस बार जादा देखने को मिली प्रोडक्शन भी ठीक ठाक ही है लेकिन जब सरसो की आवके हुई मंडियों के अंदर तो pipeline जो सरसो की pipeline थी जो stock था किसी के भी पास मौजूद नहीं था जिसकी वज़ा से सरसो की मंडियों में आते ही खरीद हो जा रही थी पुरानी सरसो की मांग जादा हो रही थी नई की कम क्योंकि नहीं सर्सों की जब आवक होती है तो नहीं सर्सों में नमी की मातरा जादा होती है जिसकी वज़ा से पुरानी सर्सों की डिमांड बढ़ जाती है तो जो तेल मिल रहे थे वेपारी थे बड़े बड़े सब ने सर्सों की खरीद जादा करी तेल भी सरसो की पैराई भी जादा होती रही तेल भी मार्किट में साथ के साथ उतरता रहा लेकिन जब देखा कि सरसो की पैराई जादा हो रहे हैं सेंटिमेंट्स तेजी के बनते जा रहे हैं सरसो की जो कीमते हैं वो बढ़ती चली गई और जो छोटी मिल्स थी पेराई मिले थी वो उची कीमतों पर सरसो की एदनी खरीद नहीं कर पाई जिसकी वज़ा से उनकी लागत नहीं निकल पाई और अब इसी का नतीजा है कि उन पेराई मीलों को बंद होना पड़ा जो कीमतें जादा देखने को मिली थी जिसकी वज़ा से वो भी सरसो की उच्छी कीमतबग खरीद नहीं कर पाई हाला कि जो वेपारी थे उनका यही कहना था कि सरकार को भी सरसो की बिजाई के लिए बुआई के लिए पहले से स्टॉक कर लेना चाहिए नहीं तो सोयबीन के बुआई की समय जो क्राइजिस होए थे जो संकट आया था सोयबीन के वीजो की किलत का वो भी सरसो की बुआई की समय देखने को मिल सकता है अब सर्सों की बुवाई चालो हो जाएगी और कई राज्यों में हो भी गई है और जो फसल होगी वो फरवरी या मार्च तक ही आएगी और तब तक जो स्टॉक है वो कम ही देखने को मिल रहा है लगबग 30,000,000 एक महीना पहले बताया गया था जिसमें से अब कुछ खब भी गया होगा और किसानों के पाथ 10-15,000,000 है जिसमें से लगातार दिन प्रति दिन खबता ही जा रहा है तो स्टॉक कम है और जो किसान है वो भी अपनी सर्सों की जो उपज है रोक रोक कर मंडियों में ला र सर्सों की जो नहीं फसल होगी उसमें नमी की मातरा जायदा जादा होगी मौश्यर जादा देखने की मिलेगा और जबकि पुरानी सर्सों की जो मांग होगी वो जादा बढ़ जाएगी तो किसानों ने उस समय का लाव उठाने के लिए अपनी सर्सों की फसल को अभी रोक क रखावा है जिससे कि किसानों की लागत अच्छे से निकल पाए क्योंकि हर बार ऐसा नहीं होता है कि सर्सों की जो कीमते हैं इतनी अच्छी मिलती है बंपर मिलती है और किसानों की लागत भी निकल जाती है तो इस बार किसानों को जो सरसो है वो काला सोने के रूप में साबित होती भी नजर आ रही है और आने वाले समय में जैसर सर्दी आ जाएंगी तो सरसो तेल की जो डिमांड है वो बढ़ेगी और दूसरा जो प्राइसेज है वो भी बढ़ते वे ही नजर आएंगे तो किसानों को सरसो के दाम अभी और अच्छे मिलने बागी है तो किसानों से एक दर्क्वास आएगी तो किसानों किसी के बहकाए में ना आए किसी खबर के या अफवा के चक्कर में ना आए कि दाम घट गए हैं बढ़ गए हैं एक अववा उरती है जो सारे में फैलती है और दाम घड़ जाते हैं तो किसानों को सो समझ कर सतर्क रहने की आवशकता जादा है बात करें सोयबीन की तो सोयबीन में भी किसानों के साथ ही ऐसा ही होता हो नजर आया था सोयवीन की जब भुवाई हो थी जून जुलाई के समय उस समय सोयवीन की जब भाव थे जादा देखने को मिले थे वैदा बजार के अंदर 10,000 के पार आंगड़ा सोयवीन का पार हो गया था क्योंकि उस समय सोयवीन के बीजों की किल्लत थी सोयवीन के बीजों की किलत थी और काला बजार भी सोयवीन के बीजों की देखने को मिली थी जिसकी वज़ा से सोयवीन के जो दाम ते बाइदा बजार में उचलते भी नजर आये थे और उस समय मौनसून की गतिवीदियां इतनी देखने को नहीं मिली थी जिसकी वज़ा से ये आकलन निकाले गया था ये आकले निकल के सामने आये थे कि सोयवीन की जो बुवाई है पिछले साल की मुकावले चालू साल में चालू सीजर में कम देखने को मिलेगी जिसकी वज़ा से सोयवीन के दाम एकदम सो उछलते भी नज़र आए और उस समय किसान के पास सोयवीन का स्टॉक नहीं था और अगर किसी के पास हो अभी तो वो भी थोड़ा बहुती होगा क्योंकि जो सोयवीन थी वो भारी बारिश की वज़ा से लागातार निरंतर खराब ही होती भी नजर आ रही थी और किसान के पास जो माल था वो बुवाई के लिए वो भी बोने लाइक नहीं था तो किसानों ने महेंगे दाम पर वीच खरीद कर बुवाई करी कि इसी चक्तर में की चलो उन्हें अच्छे दाम मिल जाएंगे लेकिन जैसे जैसे वाईदा बजार में तेज़्ी आती गई सौहबीन के दाम तेज होते गए ये भी जो खादे तेल के दाम ते उस समय वभी तेज और देज और ये जिसकी वज़ा से लेकिन जिस हिसाब से अब मौनसुन की गतिवीदियां बीच में देखने को मिली थी किसानों को काफी जादा नुकसान भी हुआ है सोयवीन की फसले बड़े पैमाने पर खराब भी होती भी नजर आई है अगर किसानों को ये बताया जाए कि सोयवीन के आंकड़े जादा है उतपादन के जादा रह सकता है उतपादन का आंकड़ा तो किसान इस चीज़ को नहीं मानेंगे क्योंकि किसानों को पता है कि उनके खेतों में सोयवीन की जो फसले हैं कितनी खराब हुई है तो जो आंकड़े दिये जा रहे हैं वो ग्राउंड रिपोर्ट्स के कम और जो पहले के आंकड़े ते और मौसम की गतिवीदियां उनको देखकर जादा दिये जा रहे है तो ग्राउंड रिपोर्टिंग इस समय सोयवीन के आंकड़ों की नहीं की जा रही है वो सिर्फ और सिर्फ किसानों को ही पता है कि उनकी फसल कितनी खराब हुई है और अगर उत्पादन जादा होने के आखड़े नजर भी आते हैं तो मौनसून की वज़ा से भारी बारिश की वज़ा से बार के चलते सोयबीन की फसले इतनी खराब हुई है कि जो उत्पाद है ने उस पर भी कही नग इंपक्ट पढ़ता हो नजर आएगा अगर कोई कहा देता है कि सोयबीन का उत्पाद है फिछले सार के मुकाबले जादा रह सकता है जादा होगा मान लिया लेकिन किसानों को भी पता है कि उनकी फसले कितनी खराब हुई है तो सोयवीन की जो कीमते हैं आने वाले दिनों में वो बढ़ने के चांसे पूरे-पूरे हैं तो किसानों को सतर्क होने की जरूरत है कि अफवा के चलते या किसी ख़बर के चलते जादा उत्पादन आखड़ों के चलते अपनी सोयवीन मंदी में न बेच दें थोड़ा सा समाल के भी रखें क्योंकि धीरे-धीरे अब जैसे सोयवीन का जो स्टॉक है कम ही है और हाला कि मंदियों में सोयवीन की आवके हो रही है लगातार हो रही है लेकिन सर्दिया है तो कीमतें तेजी रहने का अनुमान है क्योंकि ख़पत के आखड़े नहीं है आपको बता दें कि सोयवीन की ख़पत भी बड़ी है अगर उत्पादन जादा रह सकता है ऐसे आखड़े आए हैं तो खबद भी इस वार जादा होई है तो सोयवीन की कीमतें अभी आगे चलके तेजी रहने का अनुमार है इसके लिए हमने एस्टो मनी गुरू कनल अजेक का सोयवीन पर इंटर्वियू भी अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया है सोयवीन की भविश्यक कैसर आएगा आप वो भी जाके आगे देख सकते हैं तो यह था एक छोटा सा क्रिशी फसल बजार का अपडेट की शाम के कारवा इस सर्थ में कौन सी क्रिशी फसल किस भापर कारवा करती है नजर आ रही है और उन पर जानकारों की क्या रहा है जानकार क्या बता रहा है आगे जाकि किस क्रिशी फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी बनती नजर आपाईगी आशा करते हैं आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो अगर आपको माई जानकर ही अच्छी लगी हो तो मारे वीडियो को लाइक करें, शेर करें और जब मारे यूट्यूब चैनल पर नए है वो मारे यूट्यूब चैनल MarketAmCV को सब्सक्राइब करना न भोलें फिलाल मजारू की चाल में अभी बस इतना ही लेकिन आपके इंजायेगा नहीं क्योंकि खबरों को सिलसला लगातार यूँ ही बना रहेगा MarketAmCV पर